हमास के कबजे वाले गाजा में अपना सेन ने अभियान शुरू कर इसरायल लगातार दलल में फस्ता दिख रहा है हमास की खात्मे का प्रण लेने वाले इसरायली पीम नितन्याहू अब तक हमास को काबू करने में सफल नहीं हो पाए उल्टा गाजा में शिरुवाती दौर में जीते इलाकों पर फिर से जंगी हालात बन गए जो ये बताने के लिए काफी है कि हमास लड़ा के एक बार फिर इसरायली बलों की मुश्किले बढ़ाने वाले है यही वज़ा है कि जीत की कोई उम्मीद ना दिखने से तिल मिलाए पीम नितन्याहू ने अपना सैन्य अभियान तेज कर दिया है और दक्षुड गाजा के रफा शहर पर गहर बर्बाना शुरू कर दिया है इस बीच नितन्याहू को इसरायल और अपनी सरकार से भी बगावत की चिंगारी अब शोलों में भढ़कनी शुरू हो गई है पहले रक्षा मंत्री योंग गैलन्ड और अब वार कैबिनेट मंत्री बेनी गेंट्स ने भी आखे ततेरनी शुरू कर दी है दरसल इसरायल जैसे जैसे गाजा में आगे बढ़ रहा है नितन्याहू की वार कैबिनेट में नई दरारे दिखनी शुरू हो गई है इसरायली मंत्री बेनी गेंट्स ने नितन्याहू को एक धमकी दी है इसमें उन्होंने प्रधानमंत्री को युद्ध कैविनेट के लिए 6 पॉइंट्स में प्लान तयार करने के लिए 8 जून तक का समय दिया है ऐसा नहीं करने पर गटबंदन से अपनी पार्टी को अलग करने की धमकी दे डाली है इसमें ये फैसला भी शामिल होगा कि हमास के साथ युद्ध के बाद फिलिस्तीन इलाके पर कौन साशन कर सकता है ऐसे में साफ है कि गाजा युद्ध की आज अब इसराइली सरकार तक आ पहुँची यही वज़य है कि इसराइली नेताओं के बीच तनाव बढ़ता दिख रहा है नेतन न्याहू के लंबे समय से राजनितिक प्रतिद्वंदी गेंड्स की योजना में बंदकों की वापसी इलाके में सेना को हटाना और हमास का नियंत्रन खत्म करना और इसराइली साओधी अरब रिष्टो पव सामाने बनाने के प्रयासों का समर्थन करना शामिल है उन्होंने कहा कि यदि आप कटरपंथियों का रास्ता चुनते हैं और पूरे देश को पीछे ढखेलने का काम करोगे तो हम सरकार छोड़ने के लिए मजबूर हो जाएंगे इसराइली साइनिक तो मोर्चे पर अविश्चिनी बहादुरी का प्रदर्शन कर रहे हैं लेकिन उन्हें वहां भेजने वाले लोग कायरता दिखा रहे हैं बंधक गाजा की अंधेरी सुरंगों में नर्प की यातनाय जहलने को मजबूर है इसराइली जनता भी आगे आ रही है तो वही इसराइली पीमो ने गैंट्स की धमकियों का जवाब देते हुए कहा गेंट्स की शर्तों का मतलब साफ है कि युद्ध का अंत और इसराइल की हार बंदकों को छोड़ना और हमास को सत्ता देना और एक फिलिस्तीनी राज्य बनना होगा वहीं गैंट्स के कार्याले ने भी पीमो के बयान पर पलटवार करते हुए कहा अगर प्रधान मंत्री ने गेंट्स की बात सूनी होती तो हम महीनों पहले रफा में दाखिल कर चुके होते और मिशन पूरा हो चुका होता यदि आपात कालिन सरकार प्रधान मंत्री के लिए महत्वपूर्ण है तो उन्हें आवश्यक चर्चा करनी चाहिए आवश्यक निर्ड़े लेने चाहिए और अपनी सरकार में चरम पंथियों के डर से अपने पैर पीछे नहीं खिछने चाहिए फिलिस्तिनी प्रादीकरण गाजा पर साशन करने में सक्षम नहीं होगा बाकि फिलिस्तिनी गुट कर सकते हैं लेकिन सिर्फ तब ही जब हम अरब देशों और अमेरिकी समर्थन से समर्थन जुटाएंगे बताते चले कि नेशनल यूनिटी पार्टी के नेता आईडिएफ के पूर्व चीफ ऑफ स्टाफ बेनी गेंड्स जो हाल के वर्षों में नितन्याहू को हराने में बार बार विफल रहे बीते साल 7 अक्टूबर को हमास के हमले के कुछ दिनों बाद एक एमर्जन्सी वार अलायंस में नेतन्याहू के साथ शामिल हुए थे बहरहाल इस्राइली पियम इन दिनों भारी तनाव में दिख रहे हैं उनके साथ ही मंतरी अब जन्ता को ये बताने में जुटे हैं कि नेतन्याहू इस्राइल को विनाश की ओर ले जा रहे है कि प्रणी गिर जाब दिया में पिर खड़ाब को ले झालायंस में लेकी ने एक mal विने शामिल हूसे अढ़ार में दोब रहे हैं लेप रहे हैं prevail